Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Virinchi की ओर से जून क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। अनऑडिटेड रिजल्ट आउट हो चुका है स्टैंड अलोन कॉन्सॉलिडेटेड का, जो कि फर्स्ट क्वार्टर का रिजल्ट और आज इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले कॉन्सॉलिडेटेड कवर करेंगे, लैक्स में नंबर्स दिए गए हैं। इनकम है 76 करोड़ का, मार्च 24 में 78.3 करोड़ का और जून 23 में 80.5 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 76 लाख करोड़ का, मार्च 24 में 70 करोड़ का और जून 23 में 76.6 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। लेकिन एक्सपेंस बहुत ज़्यादा हुआ है क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, इसके कारण प्रॉफिट में डाउन हुआ है। ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस एवरेज देखने को मिला, एज सेम पिछले जून 23 क्वार्टर से देखने को मिला ईयर ऑन ईयर में। और ये एक्सपेंस इंक्रीज किया है अदर एक्सपेंसेस जो कि 24.5 करोड़ का चार्ज किया है। Quarter on quarter year on year में बहुत ज़्यादा हुआ है, जिसके कारण प्रॉफिट में डाउन है। 16.8 लाख का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है मार्च 24 में 8.2 करोड़ का और जून 23 में 3.8 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट है 1 करोड़ का, मार्च 24 में 1 2 करोड़ का और जून 24 में 4.4 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। ईपीएस कंपनी का 0.11 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। वहीं सेगमेंट वाइज बात करें तो S A S business, software as a service business, I T enable services, others, reconciliation items, इन सभी को ऐड करके रेवेन्यू हो रहा है। लेकिन मेनली कंपनी का बिजनेस है software as a service business से रेवेन्यू जनरेट करती है। स्टैंडअलोन में इनकम है 37.7 करोड़ का, मार्च 24 में 41 करोड़ का, जून 23 में 35.6 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंस 32.4 करोड़ का, मार्च 24 में 34.2 करोड़ का और जून 23 में 32.3 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में 11 लैक्स का इंक्रीज किया, मतलब एवरेज देखने को मिला है। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट 5.3 करोड़ का, मार्च 24 में 6.7 करोड़ का और जून 23 में 3.3 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 5.4 करोड़ का, मार्च 24 में 4.8 करोड़ का और जून 23 में 3 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है गाइज यहाँ पे, क्योंकि टैक्सेस इस बार ऐड हुआ है 14.9 लैक्स का डेफर टैक्स के कारण, लेकिन पिछले क्वार्टर में चार्ज किया था 1.9 करोड़ का। ईपीएस 0.55 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइज कंपनी का जो रिजल्ट आया अगर देखा जाए तो कॉन्सॉलिडेटेड बेसिस पर इनकम प्रॉफिट दोनों में डाउन है, लेकिन स्टैंड अलोन बेसिस पर income year on quarter on quarter में डाउन है, बट प्रॉफिट कंपनी का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया, क्योंकि एक्सपेंस बहुत कम किया गया था क्वार्टर ऑन क्वार्टर में। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट कोई खास नहीं, बहुत ही एवरेज रिजल्ट पेश किया है। इसका रिजल्ट आया है 8:45 में रात में, नाइट में, और 32.85 रुपीज़ पर कंपनी का शेयर क्लोज किया, 0.27% का लॉस हुआ है। 5 डे में 2.78% का लॉसेस है, 1 मंथ में 8% का लॉसेस और 6 मंथ्स की बात करेंगे तो 5.4% का लॉसेस है।
कंपनी का शेयर 9 जुलाई के बाद अब तक 8% का करेक्शन लेता हुआ देखने को मिला है। तो गाइस अगर कल के दिन नेगेटिव ओपन होता है तो गाइस कंपनी फिर से एक सपोर्ट ले सकता है। अगर पॉजिटिव ओपन होता है तो आप इसमें एंट्री कर सकते हैं, लेकिन नेगेटिव ओपन होता है तो थर्टी रुपीज़ का ये कंपनी सपोर्ट ले सकती है, थर्टी पॉइंट थ्री रुपीज़ का सपोर्ट ले सकती है। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.